चलिए बनाते हैं व्रत के लिए बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी, जिसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। Navratri में हमें भोग लगाना रहता है नौ दिन, उसमें हम इसको लगा सकते हैं। आप नौ दिन इसको खा सकते हैं, एक दिन बनाकर रख लें और नौ दिन तक इसका भोग लगाएँ और आप भी इसको खाएँ। तो एक अगर आप खाकर पानी पी लिए, उसके बाद आप अपने लिए बनाते रहिए जो भी बनाना हो। तो लेंगे इसके लिए दो ग्लास दूध, ये फुल क्रीम वाला दूध है, इसको हम चलाएंगे जब तक इसमें उबाल ना आ जाए। और आप देखेंगे बस थोड़ी देर में इसमें उबाल आ जाएगा। तो हम इसको एक तरफ रखेंगे दूसरे गैस चूल्हे पे और दूसरी कढ़ाई में लेंगे एक कटोरी मखाना, लगभग दस पंद्रह मखाना, और मूंगफली लेंगे और एक कटोरी तिल, सफ़ेद तिल। ये हमारे यहाँ व्रत में खाई जाती है। अगर आपके यहाँ नहीं खाई जाती तो आप इसको वैसे ही बनाएं, व्रत में ना बनाएं। और बस इन सबको भूनेंगे। आप इसको अलग-अलग भी भून सकते हैं, लेकिन अगर आप इसको ऐसे ही करेंगे तो आपका टाइम भी बचेगा और जल्दी से आपकी मिठाई बनकर तैयार हो जाएगी। तो हम दोनों चूल्हों का यूज कर रहे हैं। एक तरफ दूध को पकने के लिए रख दिए हैं और दूसरी तरफ उसको हम भून रहे हैं। और इसको बिल्कुल ड्राई रोस्ट ही करना है, कोई घी वगैरह नहीं डालना है। तो आप देखेंगे दोनों काम ही फटाफट इधर-उधर होते जा रहे हैं और ये बहुत ही जल्दी मिठाई हमारी बनकर तैयार होने वाली है। तो आप देखेंगे थोड़ी देर बाद ये जो तिल है इसका कलर चेंज होने लगता है और ये फूलने लगती है और एक इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगती है। और मूंगफली भी हो गई है और मखाने को भी चेक कर लेते हैं, ये देखिए, ताकि ये अगर हम इसका जब पाउडर बनाएं तो बहुत ही अच्छे से बन जाए। तो इसको हम निकाल कर रख लिए एक तरफ कि ये ठंडे हो जाएं। और दूध को चेक करते हैं तो अभी इसमें टाइम लगने वाला है, तो तब तक हम और तैयारियां करते हैं। उधर वो ठंडा हो रहा है और उधर दूध पक रहा है। तब तक हम लिए हैं छः से सात इलायची, जिसको कूट कर उसका पाउडर बना लेंगे, जिससे इस बर्फ़ी का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और लिए हैं बादाम, जिसको बिल्कुल बारीक हम कट कर लेंगे। और ये बर्फ़ी बहुत ही टेस्टी बनी थी, तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिए। Navratri में या किसी भी व्रत में खाइए। भोग लगाना हो आपको, उसके लिए प्रसाद में आ, करना हो या वैसे ही खाना हो, तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। और आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो बस ये ठंडा हो गया है, अब इसको एक मिक्सर जार में डालकर और इसका बिल्कुल फाइन सा पाउडर बनाकर हम तैयार कर लेंगे। आप इसको बीच में एक बार रोक के फिर पल्स मोड पर इसको चलाएं। बहुत अच्छे से तुरंत इसका पाउडर बन जाएगा। तो ये देखेंगे आप, इसका बिल्कुल फाइन सा पाउडर बनकर तैयार है। अब दूसरी तरफ हम उसी कढ़ाई में लेंगे लगभग एक चम्मच घी। आप घी की मात्रा बढ़ा भी सकते हैं, लेकिन इतने में ये परफेक्ट बन जाते हैं। अब इसमें इसको डालेंगे और इसको डालकर थोड़ी देर भूनेंगे ताकि इसमें एक अच्छी सी खुशबू आ जाए और इसमें घी भी हो जाए। और क्योंकि ये पहले से ही भुने थे इसलिए इसको ज़्यादा भूनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बस हल्का सा देखेंगे आप, इसमें खुशबू आने लगी है, बस ये समझिए आपका ये बनकर तैयार है। अब इधर दूध भी जो है वो लगभग पक चुका है, बिल्कुल आधा हो गया। अब इसमें हम डालेंगे चीनी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिस हिसाब से आप मीठा खाते हो। और चीनी डालने के बाद इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे, क्योंकि कभी-कभी जो है चीनी डालने के बाद दूध जो है वो फट जाता है। तो जब तक उबालना है तब तक इसको आप कंटिन्यू चलाते रहें। और बस जब उबाल आ जाए दो मिनट इसको चलाएं और ये पाउडर जो है इसको इसमें डाल देंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें जो है आपस में अच्छे से मिल जाएं। अब जो बादाम कट करके रखे थे उसको डालेंगे और ऊपर से डालेंगे इसमें लगभग आधी कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट। बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको थिक होने तक पकाएंगे। आप देखेंगे थोड़ी देर में ही ये बिल्कुल थिक होने लगेगा। तो बस अब गैस की फ्लेम जो है वो बंद कर देंगे हम और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। आप देखेंगे ये बिल्कुल थिक होता चला जाएगा। अब एक प्लेट को में हम घी लगा लेते हैं और इस पे इसको ट्रांसफ़र करके पूरा इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। आप हम इसको स्पून से कर रहे हैं क्योंकि अभी इस समय ये बहुत ही गर्म है। अच्छे से स्पून से चारों तरफ अच्छे से सेट कर दें ताकि ये बिल्कुल इक्वल आपकी बर्फ़ी जो है वो बनकर तैयार हो। ऊपर से डालेंगे बादाम और पिस्ता और इसको भी प्रेस कर देंगे थोड़ा ताकि ये इसमें अच्छे से चिपक जाए, बाहर ना गिरे। बस आप अपने हिसाब से जितना छोटा बड़ा पीस कट करना हो कट कर लें इसको। और ये बहुत ही टेस्टी बर्फ़ी बनी थी, तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिए इस Navratri और अपने घर वालों को सबको खिलाइए। बहुत ही अच्छी और बहुत ही झटपट बनने वाली है। तो ये बनकर बिल्कुल तैयार है और ऊपर से डालेंगे इलायची, जो कि उस समय हम डालना भूल गए थे, तो इसको ऊपर से डाल रहे हैं। आप उसी समय डाल दें इसको और ये बस आपकी बर्फ़ी बनकर तैयार है। अभी हम आपको तोड़ के दिखाते हैं ये कितनी सॉफ्ट बहुत ही अच्छी बनी है। तो ये देखिए, ये बहुत ही सॉफ्ट बनी थी।
तो खाओ पियो, एंजॉय करो और चैनल को सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाएँ।